दोस्तों आपके मोबाइल में यहाँ पर बैटरी के बगल में ग्रीन डॉट आता है तो दोस्तों आपका मोबाइल हैक किया हुआ है। दोस्तों जी हाँ, आपके मोबाइल में जो ग्रीन डॉट आता है ये ऐसे ही नहीं आता है। ये जो ग्रीन डॉट है ये आपका स्क्रीनशॉट में भी नहीं आता है, ना ही आपका स्क्रीन रिकॉर्ड में आता है। मतलब कि आप स्क्रीनशॉट लोगे तो यहाँ पे आपके स्क्रीनशॉट के अंदर ग्रीन डॉट नहीं मिलेगा। मतलब कि दोस्तों ये एक ऐसा चीज है जो कि आपको वार्न करता है कि आपके मोबाइल में कुछ ऐसा हो रहा है जो कि नहीं होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, बस आपको हमारे इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बिना स्किप किए देख लेना होगा, तभी आपको समझ में आएगा कि आप कैसे पता कर सकते हो कि आपका मोबाइल हैक किया गया है या फिर नहीं। तो दोस्तों आप हमारे इस वीडियो के साथ बने रहो, मैं करता हूँ वीडियो को स्टार्ट। उससे पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जाके ऑल सेट कर दो। उसके बाद दोस्तों आपको वीडियो के नीचे में लाइक ऑप्शन दिखेगा तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक कर दो। फिर बगल में आपको शेयर का भी ऑप्शन दिखेगा तो आप अपने सारे दोस्तों को शेयर कर दो फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम पर। फिर नीचे में आपको एक कॉमेंट का सेक्शन दिखेगा तो आप वहाँ पे एक अच्छा सा कॉमेंट कर दो, नाइस ऑसम, या फिर आप अपना नाम लिख दो ताकि मैं जान सकूँ कि आप लोग हमारे इस वीडियो को देखे हो। दोस्तों अब आपको क्या कर लेना होगा, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मेरे मोबाइल में भी आप लोग देखोगे यहाँ पे ग्रीन डॉट आ रहा है। इसका मतलब क्या है, मेरा फोन दोस्तों यहाँ पर हैक नहीं किया गया है। मैं यहाँ पर ग्रीन डॉट लेकर के आया हूँ। वो कैसे लेकर के आया हूँ, ये ग्रीन डॉट आपके मोबाइल में कैसे आता है वो मैं आपको बता देता हूँ। ये ग्रीन डॉट का मतलब है क्या, अगर आप अपने मोबाइल में कैमरा या फिर माइक्रोफोन का यूज करते हो तो दोस्तों यहाँ पे ग्रीन डॉट आता है। जैसे कि आप कॉल पे बात करते हो तो आप लोग देखोगे यहाँ पे ग्रीन डॉट बनता है, या फिर आप कैमरा यूज करते हो तो भी यहाँ पे ग्रीन डॉट बनता है। मतलब कि दोस्तों ये जो ग्रीन डॉट है आपके मोबाइल में कैमरा और माइक्रोफोन यूज होता है तभी आता है, ऐसे नहीं आता है। तो मैंने यहाँ पर आप लोग देखोगे मैंने यहाँ पर रिकॉर्डिंग ऑन किया है, ऑडियो रिकॉर्डिंग में अगर इसको पाउस कर देता हूँ तो आप लोग देखोगे ऊपर से ग्रीन डॉट गायब हो चुका है। आप लोग देखो, फिर अगर मैं इसको प्ले कर देता हूँ तो ऊपर में जो ग्रीन डॉट है आप लोग देखोगे ग्रीन डॉट आ चुका है। मतलब कि दोस्तों आप मेरे मोबाइल में यहाँ पे माइक्रोफोन यूज किया गया है, मेरा मोबाइल यहाँ पर हैक नहीं किया गया है। मैं आपको दिखा देता हूँ, मेरा मोबाइल यहाँ पर हैक नहीं किया गया है। मेरा मोबाइल में ग्रीन डॉट मैं खुद लेकर के आया हूँ। मतलब कि दोस्तों अगर आपके मोबाइल में बिना कैमरा ओपन किए हुए, बिना कॉल पे बात किए हुए, मतलब कि आप कोई एक्टिविटी नहीं कर रहे हो, उसके बाद भी यहाँ पे ग्रीन डॉट आ रहा है, तो दोस्तों हो सकता है कि आपका मोबाइल कोई हैक कर दिया है। तो दोस्तों आप कैसे पता कर सकते हो कि कैसे आपका मोबाइल हैक किया है, बस आपको अपने मोबाइल के सेटिंग्स के अंदर आना है, यहाँ पे आपको सर्च कर लेना होगा परमिशन मैनेजर। इस तरह से आप परमिशन मैनेजर लिखोगे तो आप लोग के सामने यहाँ पे आ जाएगा परमिशन मैनेजर। बस आपको इसके अंदर आना है और यहाँ पे आपको परमिशन मैनेजर के अंदर आ जाना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा, कैमरा का ऑप्शन मिलेगा, इसी तरह से आपको माइक्रोफोन का भी परमिशन ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पे क्या कर लेना होगा, आपको सिंपली कैमरा के अंदर जाना है और कैमरा के अंदर में आप लोग को एक ऑप्शन दिखेगा यहाँ पे अलाउड ऑल दी टाइम. दोस्तों अलाउ ऑल दी टाइम में आपको कोई भी एप्लीकेशन नहीं रखना है, आपको गूगल को भी नहीं रखना है इसमें।
कोई भी एप्लीकेशन नहीं होना चाहिए अलाउ ऑल the time में, क्योंकि दोस्तों अलाउ ऑल the time पर अगर कोई एप्लीकेशन है तो बैकग्राउंड में वही आपके मोबाइल का कैमरा में अगर आप देखो कैमरा का परमिशन, तो दोस्तों कैमरा का परमिशन वो ले सकता है। अगर आप माइक्रोफोन में जाओगे तो दोस्तों सेम आपको माइक्रोफोन में भी वही ऑप्शन दिखेगा, अलाउ ऑल the time में आपको कोई भी एप्लीकेशन नहीं रखना है, चाहे वो आपके मोबाइल का खुद का ही एप्लीकेशन क्यों ना हो, चाहे आपके मोबाइल का कोई गूगल ही क्यों ना हो। तो दोस्तों यहाँ पर आपको कोई भी एप्लीकेशन को नहीं रखना है। क्यों नहीं रखना है? क्योंकि दोस्तों आजकल के डेट में ऐसा एप्लीकेशन आ गया है जो कि आपके मोबाइल में इंस्टॉल हो करके ऐसे अंदर छिप जाएगा कि आपको लगेगा कि आपका मोबाइल का खुद का ही कोई सेटिंग है, कोई एप्लीकेशन है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको अलाउ ऑल the time पे कोई भी एप्लीकेशन नहीं रखना है, क्योंकि दोस्तों आजकल के डेट में आपको बहुत सारे ऑनलाइन वेबसाइट्स मिल जाएंगे जहां से कोई भी किसी का भी मोबाइल हैक कर सकता है, बस उसके मोबाइल में एक एप्लीकेशन डाउनलोड करके। तो दोस्तों आप लोग सतर्क रहो, आपको अलाउ ऑल the time पे कोई भी एप्लीकेशन नहीं रखना है। बाकी जितना भी एप्लीकेशन है allow only while in use पे रख लो आप, या फिर आस्क एवरी टाइम पे, या फिर not allowed पे, मतलब परमिशन ही मत दो दोस्तों, आप इसमें रख सकते हो। पर दोस्तों आपको यहाँ पे अलाउ ऑल the time पर कोई भी एप्लीकेशन नहीं रखना है, गूगल हो, आपके मोबाइल का खुद का हो, कोई भी एप्लीकेशन नहीं रखना है। तो दोस्तों आपका मोबाइल कभी हैक नहीं हो सकता है। तो I hope आपको हमारा वीडियो काम का लगा होगा। तो आप इस वीडियो को लाइक कर दो, अपने सारे दोस्तों को शेयर कर दो और कमेंट सेक्शन में जरूर बताओ कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा।